नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल हेल्थ क्यूं में जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं स्वास्थ से जुड़ी कुछ बहतरीन जानकारी और हेल्दी रहने के उपाई चहरे की वैक्सिंग करते समय ध्यान रखने योग ये 6 बातें चहरे पर अंचाहे बालों से छुटकारा पाने के लिए लड़कियां चहरे पर ब्रीच ये वैक्स करती हैं कई बार कई सौंदरी उत्पादों और उपचारों का भी उपयोग किया जाता है कई महिलाएं चहरे पर अंचाहे बालों से निजात पाने के लिए सिर्फ वैक्सिंग का सहरा लेती हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि वैक्सिंग करते समय कई बातों का ध्यान रखना आवश्यक है ऐसा ना करने से आपको फायदा होने के बजाए नुकसान भी हो सकता है तो चलिए जानते हैं आज कि फेस वैक्सिंग करने से पहले आपको किन बातों पर ध्यान देना चाहिए अकसर लड़किया सोचती हैं कि फेस वैक्सिंग करना बहुत आसान है इसलिए वे घर पर ही face waxing शुरू कर देती हैं लेकिन कभी भी घर पर ऐसा करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए इसकी जगह आप किसी और की मदद से face wax trips का उपयोग करें स्वच्छता का रखें ध्यान waxing से पहले अपने चहरे को अच्छी द्रह से धो लें बाद में भी अच्छे से साफ करें इसके लिए आप face wash का इस्तमाल भी कर सकती हैं ध्यान रहे कि अगर चहरा साफ है तब ही waxing के बाद चहरे पर अंचाहे बाल हटाने में मदद मिलेगी scrubbing और bleaching के दोरान रहे साबधान ध्यान रखें कि waxing के 12 घंटे पहले या बाद में थ्वचा पर bleach, scrubbing या कोई face pack ना लगाएं या आपकी थ्वचा को नुकसान पहुँचाता है इसके अलावा waxing के बाद face wash या साबून का इस्तमाल भी ना करें थ्वचा की प्रकार पढ़ दें ध्यान waxing से पहले अपने थ्वचा की प्रकार की जाच अवश्य करने यदि आपकी थ्वचा sensitive यानि समवेदन शील है तो किसे थ्वचा विशिशक किसे जरूर परामश करें इसलिए आपको waxing के बाद संक्रमन नहीं होगा चेहरे के लिए चुने उपियुक्त wax ध्यान रखें कि चेहरे पर इस्तमाल किये जाने वाला wax अन्य wax से अलग होता है इसलिए जब चेहरे पर waxing करें तो सही wax का ही चयन करें ऐसा ना करने से आपको skin rashes, त्वचा पर चकत्ते या जलन जैसी समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है इसके लिए आप aloe vera honey wax का इस्तमाल कर सकती है चेहरे के बालों की व्रधी पर दें ध्यान चेहरे के बालों की ग्रोथ कम होने पर wax बिलकुल ना करें अगर आपके बालों की ग्रोथ जादा है तो ही waxing फाइदे मन्द है चोटे बाल काटने के लिए आप threading का उपयोग भी कर सकती है waxing के बाद किन चीज़ों का रखें ध्यान waxing के बाद यदि आपकी skin लान हो जाती है या उस पर rashes हो जाते है तो उस पर बर्फ लगाएं या बर्फ के टुकडे से उस जगह पर मालिश करें यदि आपके चेहरे पर अधिक जलन हो रही हो तो मुलतानी मिट्टी, अलोवेरा जेल या ककडी का रस लगाएं waxing के बाद waxing lotion जरूर लगाएं जरूरत पढ़ने पर आप face serum भी लगा सकती है waxing के बाद कोई भी सुगंदित क्रीम बिलकुल ना लगाएं ये जलन पैदा कर सकती है waxing के बाद 24 घंटों तक धूप में बिलकुल ना जाएं तकरीमन 24 घंटों के लिए सुविंग पूर में भी ना तैरें synthetic कपड़े से अपने चेहरे को साफ बिलकुल ना करें इसके लिए आप napkin का उपयोग करें चेहरे को साफ करने के लिए साबुन के बजाए face wash का इस्तिमाल करें waxing के बाद gas के पास काम ना करें दरसल waxing के बाद आपकी skin pores खुल जाती है और इस तरह ये आपकी skin को नुकसान पहुँचा सकता है face waxing के side effect चेहरे की waxing भी हानिकारक हो सकती है क्योंकि आपके चेहरे की तवच्चा मुलायम होती है इसी तरह लगातार waxing करने से समय से पहले जुर्यां भी पढ़ सकती है इसके अलावा अकसर waxing से hair follicles को नुकसान होता है ये infection और सूचन जैसे समस्याओं का कारण बन सकता है यही नहीं इससे निशान भी पढ़ सकते हैं इसलिए waxing से पहले आपका सावधान रहना बेहत जरूरी है दोस्तों हेल्ट से जुड़ी और जानकारी के लिए पनी रहे हमारे चैनल हेल्ट क्यूग के साथ साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आप स्वास्थ से जुड़ी किसी भी जानकारी से वजचित ना रह जाएं और अगर आप कोई वीडियो पसंद आई हो तो साथ ही से लाइक और शेयर भी जरूर करें धन्यवाद